असलाम वालेकुम दोस्तो मैं हूँ असलाम आलाम और आप देख रहे हैं गल्फ एक्सपर्ट दोस्तो इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कि कतर में अगर कोई आदमी ममनुआ समान बेशते हुए पकड़ा जाता है तो उसके साथ में वहां कि पुलिस वाले क्या करते हैं तो चलिए इस वीडियो को हम कंटीन्यू करते हैं दोस्तो यहां पर आप लोगों को एक वीडियो चलती ही वी नदर आ रही होगी जिसमें आप देख सकते हैं कि यहां पर आप लोगों को जो स्क्रीन पर काली गाड़ी आगे चलती ही वी नदर आ रही होगी यह जो है वो ग साथ में क्या क्या होने वाला है तो वीडियो के साथ में लाश तक बने रहें आगे भी वीडियो को शियर करें ऐसे लोगों के लिए जो के कतर में इस तरह का काम करना चाहते हैं या ये कि वो कर रहे हैं तो ऐसे लोगों को मालूम होना चाहिए के कतर में या यह के गल्फ कंट्री में इस तरह काम करने का क्या अंजाम होता है वहाँ पर कितनी जो बेज़ज़ती होती है पुलिस वालेज वहाँ पर किस तरह सक्तिक साथ में इनके साथ निमटते हैं दोस्तों यहाँ पर काली गाड़ी जो है आगे चल करके रुख गई है इस के जानिब जहार्वा-दику हो चुकी है तो आपर CID वाले जू lot अबस फ़ेद वाली गाड़ी के जो है नजर बना करके रखे हैं तो देखते हैं कि आगे यहँ पर क्या होने वाला है तो दोस्तों यह句 है सफेद गाड़ी मुक्तलिक रास्तों से होते भी आगे बढ़ रही है जबके CID वाले इस पर बराबर नजर जमा करेंगे रखे वे हैं और केमरे से इनकी निगरानी की जा रही है यहां पर यह जो है गारी एक जगह अलग थलग जगह में पहुंच जाती है हम देखते हैं कि यहां पर क्या होता है दोस्तों वो जो काली गारी आप लोगों क दोस्तों यहां पर देख सकते हैं ऐसा लगता है इसको जो है चारो तरब से घेर लिया गिया है तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कितने खतरनाक तरीके से CID वाले उतर करके जो है गाड़ी को रोकते हैं और यहां पर देख सकते हैं कि इस कोशिश में गाड़ी भी जो ह प्रट जाती है और सीशे को तोड़कर के आदमी को निकालने कि यहां पर कोशिश की गा रही है तो दोस्तों यहां पर आप लोग इसका ड्रेस देकब कर अंदजा लगा सकते हैं क्ये dóई कोई अर्भी आदमी ही जायेगा सारी चीजों को जो है 16 बिन करने के बाद में इसमें जितने भी लोग मलविस हुँझे सारे लगों को गिरफ्तार क्या जाएगा तो दोस्तों अगर ये जो स्कूर जाए जबूझें को Good 1 को धो सजा होगी ही अ较ग के से बाहर के हुँगे तो फिर भी जेल की सजा होगी उसके बाद क्या है कि जेल से निकलने बाद में इन लोगों को हमेशा हमेशा के लिए that से बाहर डीपोड्र उभल पर डिपोर्ट कर दिया जाएगा ऐसे लोग दौबरा फिर जाद से जाद आगे शियर करें ताकि ऐसे काम करने वालों की हिम्मत शिक्नी हो